दोस्तों, आज की कहानी है बहू की मुस्कुराहट बस तस्वीरों में ही दिखती है। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। निया आज घर की सफाई कर रही थी। पुरानी यादों का पिटारा एक पुराना एल्बम उसके हाथ लगा। उसने एक बार उसे खोलकर देखा, फिर ना जाने क्यों वो उन यादों को देखना नहीं चाहती थी और वैसे बंद करके उसने अंदर रख दिया। वहीं उसके पति अविनाश और उसकी सास ननद सब बैठे थे। अरे भाभी, कोई पुराना एल्बम है क्या, दिखाइए मुझे। निया बोली, दीदी ये मेरी शादी के पहले और शादी के तुरंत बाद की तस्वीरें आप देख चुकी हैं। वो बोली, फिर भी पुरानी तस्वीरों को जितनी बार देखो वो नई ही लगती हैं, लाइए तो जरा मैं भी देखूं एक बार फिर से और भाभी की पुरानी यादों को ताज़ा करती हूँ। वो जाकर एल्बम उठाकर लाई और जैसी वो खोली, सामने निया की एक पुरानी तस्वीर थी जिसमें वो दिल खोलकर हंस रही थी। अविनाश उस तस्वीर को देखकर मुस्कुरा रहा था। जैसे जैसे तस्वीर आगे बढ़ रही थी, निया की मुस्कुराहट बढ़ती जा रही थी। शादी के दो साल बाद निया का बेटा नंदू पैदा हुआ। उसके बाद की तस्वीरों में निया की मुस्कुराहट अपने बेटे के साथ ही दिखती थी और सभी तस्वीरों में वो बहुत कम ही हंसती थी। ये क्या बात हुई भाभी, आप पहले कितना हंसती थी, अब देखो तो हर समय रोनी सी सूरत लेकर घूमती। उसकी सास बोली, वो बस बेटे के साथ ही मुस्कुराती है, मानो पूरे घर में एक वही उसका अपना, हम सब पराये हैं। निया मुस्कुराकर बोली, ऐसी बात नहीं है मम्मी, वो तो बच्चा है पर हम तो बड़े हो गए। और वो वहां से चली गई। उस रात अविनाश बोली, तुम्हें मेरी बहन की बात बुरी लगी होगी पर वो गलत नहीं बोली। पहले तुम कितनी हंसती बोलती थी, अब देखो तो हर समय मुंह लटकाए घूमती। अब तुम्हारी मुस्कुराहट बस तस्वीरों में ही दिखती। ऐसा क्या हो गया, क्या तुम्हारी मुस्कुराहट पर ग्रहण लग गया है? तभी उसका बेटा नंदू आया और बोला, मम्मा आप कितनी सुंदर तस्वीर बनाती हो, देखो आपकी पेंटिंग को मेरी टीचर ने ए प्लस दिया है। उसकी तोतली और मीठी बातों को सुनकर निया के चेहरे पर फिर से मुस्कुराहट आ गई। अविनाश बोले, देखो इसकी हर बात पर तुम हंसती हो, जब घर वाले तुम्हें हंसाने की कोशिश करते तो तुम्हारे चेहरे पर एक छोटी सी बड़ी मुश्किल से दिखती है।
वो बोली, क्या कभी किसी ने सोचा कि मैं खुलकर क्यों नहीं होती हूँ, पहले मैं क्यों हंसती थी, आप ही बताइए। वो बोले, खुलकर इंसान तभी हंसता है जब वो अपने काम और रोजमर्रा की जिंदगी से खुश होता है। वो बोली, सही उत्तर दिया आपने, प्रश्न भी आप खुद ही करते और उत्तर भी जानते हैं, फिर भी मेरी मुस्कुराहट के खोने की वजह आप मुझसे ही पूछते। बेटे की बातें मेरे मन के दर्द को भूलने पर मजबूर कर देती हैं। तो क्या उस छोटी सी हंसी को भी आप मुझसे छीन लेना चाहते? इतना बोलकर वो अपनी बेटी को सुलाने लगी, पर उसकी बातों में कुछ दर्द था। उस रात अविनाश ने कुछ साल पहले की सोच कर देखी तो शादी के पहले नेहा काम करती थी, वो बहुत खुश रहती थी, काम और घर दोनों को बखूबी निभाती थी। मगर ननद की शादी के बाद घर की जिम्मेदारियों को उसकी सास ने उस पर पूरी तरह डाल दिया और उससे काम छोड़ने की जिद की थी। रोज किसी ना किसी बात पर घर में कलह हो जाता था। आखिरकार नेहा ने समझौता किया और काम करना छोड़ दिया। उसके बाद से वो उदास रहने लगी थी। बच्चे के आने के बाद उसमें वो मगन हो जाती थी, पर कहीं ना कहीं उस अधूरेपन को वो भर नहीं पाती थी। उसकी मुस्कुराहट मानो किसी ने उससे छीन ली थी। हर बात पर वो कहती थी, मैं अब वो नहीं रही, अब वो मैं बस इन चार दीवारी पर एक पुरानी टंगी हुई तस्वीर हो गई हूँ, जो बस यादें बनकर रह गई। यही सोचते सोचते रात हो गई। अगली सुबह अविनाश कुछ सोच कर जगे थे। अगले दिन अविनाश नेहा से बोले, अपनी सर्टिफिकेट की फाइल मुझे देना। उनकी माँ बोली, बहू की सर्टिफिकेट का तुम क्या करोगे? वो बोले, माँ यहाँ घर के पास में एक कॉलेज है, वहाँ लेक्चरर की कुछ सीट खाली है, मुझे किसी ने बताया तो मैंने सोचा नेहा का फॉर्म भी भर देता हूँ। नेहा के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। तभी उसकी सास बोली, इतनी मुश्किल से तो ये पुराने काम को छोड़ी है, अब तुम नया काम इसे पकड़ा रही हो। अविनाश बोले, सही कहा आपने माँ, काम के साथ साथ इसने मुस्कुराना भी छोड़ दिया। सब कहते हैं कि अपने बेटे के साथ ही मुस्कुराती, उसकी वजह को किसी ने ढूंढने की कोशिश नहीं की है कि आखिर इसकी मुस्कुराहट तस्वीरों में ही क्यों दिखती है। नेहा के ससुर वहीं पास में थे। वो बोले, मुन्ना स्कूल जाने लगा, हम दोनों तो हैं ही, तो बेहतर रहेगा कि बहू को अपनी मर्जी का काम करने दो और उसे भी अपनी जिंदगी जीने दो। अविनाश नेहा से बोले, मैंने तुमसे कुछ कहा, अपनी फाइल लाकर दो मुझे। नेहा अंदर गई और अपनी सर्टिफिकेट की एक फाइल उसे दी। अविनाश बोले, तीन साल पहले जो तुम्हारी मुस्कुराहट हमारी गलतियों की वजह से खो गई थी, एक बार फिर मैं वो तुम्हारे चेहरे पर देखना चाहता हूँ। मैं अपनी कोशिश करूँगा, पर तुम अब किसी के कहने पर मत आना और अपनी मुस्कुराहट को कभी खोने मत देना। नेहा मुस्कुराते हुए अपने पति को विदा की और कुछ दिनों बाद नेहा के नाम की एक चिट्ठी आई कि उसका सिलेक्शन कॉलेज में हो गया और क्यों ना हो, नेहा उस काबिल थी। अब हर रोज नेहा अपनी मुस्कुराहट के साथ अपने सभी काम को करती थी और खुलकर हंसती और जीती थी। दोस्तों, अगर आपके किसी अपने की मुस्कुराहट खो जाती है तो उससे प्रश्न करने से पहले एक बार आप भी उस वजह को ढूंढने की कोशिश करें। हो सकता है आप उसकी मुस्कुराहट उपहार में उसे लौटा दे। सोचिए, इससे बड़ी अच्छी बात क्या हो सकती।